आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि google pay में किसी भी credit card और डेबिट कार्ड को कैसे ऐड करें एंड कैसे उस कार्ड के थ्रू पेमेंट करें। वैसे जनरली आप google pay में बैंक अकाउंट ऐड कर कर ही पेमेंट और मनी ट्रांसफर कर सकते हैं, पर अब आप credit card और कुछ स्पेशल डेबिट कार्ड को भी google pay से लिंक कर पेमेंट कर सकते हैं। एक बार आपका कार्ड google pay के साथ लिंक हो जाता है तो आप उस कार्ड के through tap and pay, online payment and Q R code payment बड़ी आसानी के साथ कर सकते हैं। तो कैसे क्या करना है, कैसे कार्ड ऐड करें, कैसे कार्ड से पेमेंट करें और कौन कौन से डेबिट और credit card google pay में ऐड होने के लिए सपोर्टेड है, इसका कंप्लीट प्रोसेस जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप google pay की ऐप को लेटेस्ट वर्जन पर अपडेट कर लें एंड अगर आप पर google pay की ऐप नहीं है तो इस ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी। अगर आप चाहें तो उधर से इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। और अगर आप पर ऐप ऑलरेडी है तो आप उस ऐप को अपडेट कर लें। अपडेट करने के बाद उसे ओपन करें, इधर अपना पिन एंटर कर लें। पिन एंटर करते ही आप google pay के होम पेज पर आ जाएंगे। इधर कार्ड के थ्रू पेमेंट करने के लिए सबसे पहले आपको उस कार्ड को google pay के साथ लिंक करना होगा। तो कार्ड लिंक करने के लिए आप इधर लोगो पर क्लिक करें। इधर आपको pay businesses, debit and credit card का एक ऑप्शन शो होगा, तो आप इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करते ही आपको एक मैसेज शो होगा कि your card can be use for tap and pay, online and Q R codes payment. You can limit access to any of these payment types by contacting your bank. इसका सिंपली मतलब यही है कि आप अपने कार्ड को google pay में ऐड कर कर tap and pay, online payment और क्यूआर कोड पेमेंट कर सकते हैं। ये तीनों ऑप्शन google pay की तरफ से एनेबल है एंड अगर आप इन तीनों ऑप्शन में से किसी को भी बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए आप अपने बैंक से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो आप सिंपली इधर प्रोसीड करें, इधर थोड़ा वेट करें। इधर आप दो तरीकों से अपने कार्ड को ऐड कर सकते हैं। पहला, आप अपने कार्ड को डायरेक्ट स्कैन कर सकते हैं एंड दूसरा, आप अपने कार्ड की डिटेल मैन्युअली भी एंटर कर सकते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी ऑप्शन को चूज कर लें। चलिए हम एंटर डिटेल मैन्युअली को चूज कर लेते हैं। करने के बाद इधर आप जिस भी क्रेडिट या डेबिट कार्ड को google pay के साथ ऐड करना चाहते हैं उस कार्ड का नंबर इधर एंटर कर लें। google pay में फिलहाल के लिए रुपे कार्ड सपोर्टेड नहीं है एंड वीजा और मास्टर कार्ड में भी सिलेक्टेड कार्ड ही सपोर्टेड है। तो किन किन बैंक के कार्ड google pay में सपोर्टेड है इसकी लिस्ट मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं। तो अगर आपके पास इनमें से किसी भी बैंक का कार्ड है तो वह बड़ी आसानी के साथ google pay में ऐड हो जाएगा। तो जैसे इस लिस्ट में वन कार्ड भी है, तो चलिए हम google pay में वन कार्ड को ही ऐड कर लेते हैं। तो इधर अपना कार्ड नंबर एंटर कर लें। अगर कार्ड सपोर्टेड होगा तो एक्सपायरी डेट और सी वी वी नंबर एंटर करने का ऑप्शन शो होगा एंड अगर सपोर्टेड नहीं होगा तो आपको शो होगा this card is not supported. तो आप सिंपली इधर कार्ड नंबर एंटर करें, इधर कार्ड का एक्सपायरी डेट और ईयर एंटर कर लें, इधर कार्ड का सी वी वी नंबर एंटर कर लें। बिलिंग एड्रेस में आप अपना full name, country, street address, flat number या house number, city, pin code, state, ये सभी बेसिक सी डिटेल एंटर कर लें।
एंटर करने के बाद सेव करें। सेव करते ही आपका कार्ड इधर ऐड हो रहा है, तो इधर आप थोड़ा वेट करें। इधर आपको बैक बटन प्रेस नहीं करना है। वेट करते ही आप इस पेज पर आ जाएंगे। इधर मोर पर क्लिक करें। इधर आपको उनकी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा, तो आप इधर एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करें। इधर आपको अगेन थोड़ा वेट करना होगा। इधर आपके कार्ड को वेरीफाई किया जा रहा है। कार्ड वेरीफाई होने के बाद आप इस पेज पर आ जाएंगे। इधर आपका कार्ड तो वेरीफाई हो गया है, अब आपको खुद को भी वेरीफाई कराना होगा कि यह कार्ड आपका ही है। तो ये कार्ड आपका ही है। इसे वेरीफाई करने के लिए आपके credit card से लिंक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी सेंड की जाएगी। तो अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओ टी पी लेने के लिए आप इधर कंटिन्यू पर क्लिक करें। फिर आपके नंबर पर एक ओ टी पी आएगी, तो वह ओ टी पी आप इधर एंटर कर लें। करने के बाद सबमिट करें। सबमिट करते ही आपका कार्ड गूगल पे के साथ सक्सेसफुली लिंक हो जाएगा। अपने लिंक किए गए कार्ड को देखने के लिए आप इधर लोगो पर क्लिक करें, इधर डेबिट एंड credit card पर क्लिक करें एंड फिर इधर से आप अपने लिंक किए गए कार्ड को देख सकते हैं। इसी तरह अगर आप किसी दूसरे कार्ड को भी ऐड करना चाहते हैं तो वह आप इधर से कर सकते हैं। एंड अगर आप इस कार्ड को रिमूव करना चाहते हैं तो वह आप इधर थ्री डॉट पर क्लिक कर रिमूव कर सकते हैं। तो गाइस इस तरह आप किसी भी credit card और डेबिट कार्ड को गूगल पे में ऐड कर सकते हैं। चलिए अब जानते हैं कि लिंक किए गए कार्ड के थ्रू पेमेंट कैसे करें। तो जैसे गूगल पे ने हमें ऑलरेडी बता दिया था कि आप ऐड किए गए कार्ड के थ्रू टैप एंड पे कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, क्यूआर कोड पेमेंट कर सकते हैं एंड किसी भी ऑनलाइन मर्चेंट पर आप इस कार्ड के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। ये सभी चीजें हमें गूगल पे ने ऑलरेडी बता दिया था। तो गूगल पे ने जो नहीं बताया है वह मैं आपको बता देता हूं। तो टैप एंड पे का ऑप्शन आप तभी यूज कर पाएंगे अगर आपका फोन एन एफ सी सपोर्टेड होगा। आपका फोन एन एफ सी सपोर्टेड है कि नहीं ये जानने के लिए आप सिंपली अपने फोन की सेटिंग में जाएं और इधर सर्च कर लें एन एफ सी। अगर आपको कुछ भी ऑप्शन शो होता है तो आपका फोन एन एफ सी सपोर्टेड है, आप टैप एंड पे फीचर का यूज कर सकते हैं। एंड अगर सर्च करने के बाद आपको कुछ भी शो नहीं होता है तो इसका सिंपली मतलब है कि आपका फोन एन एफ सी सपोर्टेड नहीं है। बिना एन एफ सी सपोर्टेड के आप टैप एंड पे ऑप्शन का यूज नहीं कर पाएंगे। दूसरा है क्यूआर कोड पेमेंट। तो आप इस ऑप्शन का भी यूज सभी क्यूआर कोड पर नहीं कर सकते हैं। इसे आप सिर्फ और सिर्फ भारत में क्यूआर कोड मर्चेंट पर ही कर सकते हैं। तीसरा है, इस कार्ड के थ्रू आप गूगल पे में रिचार्ज और बिल पेमेंट बड़ी आसानी के साथ कर सकते हैं। बस आपको पेमेंट ऑप्शन में डिफॉल्ट बैंक की जगह ऐड किए गए कार्ड को चूज करना होगा। तो आप सिंपली कार्ड को चूज करें, पे पर क्लिक करें, ओ टी पी वेरीफाई करें, आपका ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगा।
फोर्थ है कि आप इस कार्ड के through online merchant like Myntra, Magic Pen वगैरह वगैरह पर इस कार्ड के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। तो सिंपल शब्दों में देखा जाए तो आप गूगल पे में ऐड की गई डेबिट कार्ड और credit card के थ्रू सिर्फ रिचार्ज, बिल पेमेंट और ऑनलाइन पेमेंट ही कर सकते हैं। एंड अगर आपका फोन एन एफ सी सपोर्टेड होगा तो आप टैप एंड पे ऑप्शन का भी यूज कर पाएंगे। और क्यूआर कोड पेमेंट आप सिर्फ भारत मर्चेंट क्यूआर कोड पर ही कर सकते हैं। तो इस तरह आप गूगल पे में किसी भी कार्ड को ऐड कर पेमेंट कर सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए आप इधर आकर लर्न मोर पर क्लिक कर कर इन सभी को भी रीड कर सकते हैं। एंड इस वेबसाइट की डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी मिल जाएगी। तो आपको जो भी डाउट है वे आप इस पेज पर आकर क्लियर कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को एक लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लें। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें। आपके मन में जो भी डाउट है वे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।